हेलो एवरिवन वेल्कम टो अशोग अकाडमी यह अपना 13 लेक्चर है ठीक है इसके पहले के अगर 12 लेक्चर में देखे हूंगे तो वह देख लीजिए तो चला लोग शुरू करते हैं आज का वीडियो आज कर आपके हैं अपना फेजर डाइग्राम ऑफ आइडियल ट्रांस पर्मर और नो लोड कंडिशन देखा था ठीक है अभी क्या देख रहे हैं आइडियल ट्रांस्पार्मर और लोड ठीक है तो देखो यह अपना कि ट्रांस्पार्मर है यह हो गई यह हो गई अपना सप्लाय होल्टेज बीवन ठीक है इसके कारण आइवन करन्ट लोगा ठीक है यह हो गई अएडवन टर्न कि यह में इंडूस हो गया इसके कारण इवन यह अपना में फ्लक्स है फाइड पर अपन ने क्या किया रहे है सेकंडरी साइड में लोड कनेक्ट किया है जेड एल इस इकोल टू आर प्लक्स जे एक्स अपने लोड कैसे लेगे लिया है लेगिंग लोग ठीक है यहाद है ठीक है यह है एन्टू इटू यहाँ आएगा फोल्टेज बीटो कि यह अपना ट्रांस्पार्मर कैसा है आइडियल ट्रांस्पार्मर है वही और आइडियल ट्रांस्पार्मर है वही बीचले रेक्सर वाला है यह है पौर आइडियल ट्रांस्पार्मर लॉसेस क्या रहे थे लॉसेस जीरो आरवन आरटू क्या है मतलब प्राइमरी वाइडिंग रेजिस्टन्स सेकंडरी वाइडिंग रेजिस्टन्स कैसे जीरो वह मत लिकेज फ्लक्स क्या है लिकेज फ्लक्स जीरो वह मतलब ठीक है तो देखो अभी क्या है इधर अपने क्या किया है लोड कनेक किया है ठीक है इसके कारण इसमें से करण फ्लो होगा जो अपने इससे दिखाए आई तो से ठीक है और यहाँ पे कुछ लिकेज फ्लक्स है नई इसलिए यह स्रिक में फ्लक्स है ठीक है तो देखो अभी फेजर डाइग्राम फेजर डाइग्राम निकालते बग जैसे कि पहले निकाल आए अपने वीवन सप्लाय होल्टेज और यह पॉल कैसा लोड़ है पॉल कैसा लोड़ है आर पुलस जे एक्सल लोड़ है ठीक है मतलब लैगिंग लोड़ है लेकिन यहाँ पे आईडियल ट्रांसपर्मर की केस में आर की वैल्व का रहती है जीरो मतलब यह प्यूरली क्या हुआ इंड़क्टिव लोड़ इसके कारण मैगनेटाइजिंग करण क्या आएगा आई म्यू बने मैगनेटाइजिंग करण आई म्यू से दिखाए है ठीक है आई म्यू से दिखा जखते है आई एम से दिखा जखते है लेकिन मैं आगे भी लेक्चर में i-mue की यूज करूगा ठीक है और यह i-mue के कारण यह flux क्या हो गया इसके लिए i-mue और flux कैसे इन फेज है ठीक है यहाँ तक समझ में आ गया फिर इसके बाद क्या लिया था अपन ने इवन और इटू विद रिष्पेक्ट टू प्लग्स क्या करते है 90 डिग्री लैक करते है पिसले लेक्चर में मैंने डीटल में एक्समेल किया था ठीक है तो क्या हो गया यह इवन हो गया अपने यह कंसिडर किया कि यहाँ पे एन टू लेस दन एन वन है ठीक है मतलब step down है इसके लिए के टू क्या रहेगा इससे कम रहे है ठीक है तो देखो यहाँ पे एटू और वीटू के बीच में कुछ रजिस्टर्स है क्या नहीं और कुछ लिकेश लिकेश्ट्रस है क्या नहीं इसके कारण यहाँ पे आपन लिख सकते है एटू इस इसके लिए इस लिए अपन यहाँ पे इन्डिकेट किया थिर देखो अपने लोड कौछं सा कंसीडर किया है में लागिग लूड में क्या लेगिंग नोड में current क्या करता है? lag करता है current क्या करता है? lag करता है suppose I2 ये जो current diagram में दिखा है I2 ये क्या करेगा? V2 को V2 को lag करेगा समझो कि कितने angle से करता है? 5, 2 angle से करता है ठीक है? यहाँ तक तो diagram सेवी थी यहां से अभी चेंज हो रहा है देखो i2 क्या कर रहा है v2 को lag कर रहा है कितने एंगल से 5 एक है तो अभी देखो 52 से यह क्या कर रहा है lag कर रहा है तो i2 कर रहा है देखो because because of lens law lens law lens law क्या है effect opposes its quads मतलब current i2 क्या कर रहेगा current i2 to to main flux main flux phi इसी को उपन करते है demagnetizing effect demagnetizing effect demagnetizing effect के कारण flux का magnitude क्या हो गया कम हो गया तो therefore flux का magnitude कम हो जाने के खारण emf in primary e1 equal to अपने को क्या माजमा है n1 d5 by dt अगर flux का ही magnitude कम हो गया तो e1 का magnitude क्या होगा कम होगा बराबर रहे न flux का magnitude अगर कम हुआ e1 का भी magnitude क्या हो जाएगा कम हो जाएगा तो जो induced emf पहले था उससे क्या हो जाएगा कम हो जाएगा अगर ये induced emf in primary कम हो गया तो v1 और v1 और e1 में क्या हो जाएगा phase difference potential difference क्या हो जाएगा potential difference potential difference बढ़ जाएगा ठीक है न e2 और v1 और e1 के बीच में क्या हो जाएगा potential difference बढ़ जाएगा तो फिर primary से अपने को क्या मिलेगा primary से अपने को मिलेगा more current i2- ये बेसिलिए जाया है primary current ही है लेकिन ज्यादा का current अपन क्या करें इधर क्या i2 current अपने को ज्यादा क्या करेंगे ठीक है इसके करान अपन क्या करेंगे v1 से ज्यादा का supply voltage supply current क्या लेंगे primary से लेंगे supply voltage से क्या करेंगे लेंगे ठीक है इसके लिए more current i2- is is taken taken from supply voltage supply voltage supply voltage to d1 v1 से क्यालेंगे i2- more current लेंगे to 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 compensate demagnetizing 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 effect to compensate demagnetizing effect अपन क्या करेंगे i2- v1 से supply voltage से क्यालेंगे ज्यादा लेंगे ठीक है तो देखो फिर loss compensate करने के लिए i2- अभी आपको primary transformation ratio को formula मालूम है k is equal to i1 divided by i2 is equal to n2 divided by n1 यह तो पता है ठीक है यहाँ पे i2- है वो क्या है primary current गिया है ठीक है मतलब i2- क्या है primary current अज़े अज़े इससे अच्छा है यहाँ पे लिख लो i2- यह है primary primary current component है क्योंकि क्योंकि यहाँ पे student की गल्ति करते है कि यहाँ पे 2 लगा है तो उनको लगता है कि यह क्या secondary current है ऐसे नहीं है यह i2- primary current का component ठीक है इसलिए i1 की जगा i2- divided by i2 is equal to n2 by n1 इसको जापन क्या लिख सकते है इसको जापन क्या लिख सकते है के लिख सकते therefore i2- is equal to k i2 okay okay for i2- Q-liad to i2- opposes i2 therefore phase difference phase difference between i2- i2- i2 it's 180 degree मैंने पहले बताया है कि अगर एक quantity दुसरे quantity को अपोच कर रही है तो उनके बीच में phase difference किता होगा 180 degree ठीक है इसलिए अपन i2- पैसे दिख रहेंगे यह क्या हो गया अभी i2- same magnitude इसका इतना magnitude रहेला same magnitude ही आप रहेंगे यह हो गया i2- ठीक है अभी देखो i1 is equal to क्या रहेंगा i1 is equal to क्या रहेंगा i1 is equal to i mu plus i2- इसकी क्या है vector sum क्या है vector sum ड्यान में रखना vector sum numeric sum और vector sum में क्या है difference है i1 is equal to i mu plus i2- dash यह क्या है primary current है यह magnetizing current है यह component load component of primary current क्या where i1 is i1 primary current primary right i mu magnetizing current magnetizing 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 current magnetizing current magnetizing मतलब पता है na current required to set up flux is known as magnetizing current or i2 dash i2 dash i2 dash i2 dash i2 dash component component of primary current load load component of primary current load component of primary current ठीक है अब भी देखों अपने को क्या दिखाना है i1 देखना है i1 क्या है vector sum of i mu and i2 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 2 i2 i2 i3 i2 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 प्राइमरी तरण और इसमें जो एंगल गएगा ओर है यह एंगल है लोड एंगल है लोड एंगल प्राइमरी साइड ठीक है यह फेजर डाइगराम समझ में आ गई किया देखो क्या किया है अपने वीवन अपना प्राइमरी अपने फोल टेक है ठीक है आए मियू हमेशा वीवन से क्या रहेगा 90 डिगरी लैग रहेगा क्योंकि मैं नें बता दिया यह कहा है आइडियर ट्रांसफर्मर और आइडियर ट्रांसफर्मर रहे आर की वेलु करें जीरू रहती है ठीक है और इसके बात में ध्यान रखना कि आई मियू वीवन पे विद्विश्पिल क्या रहता है 90 डिगरी लैग रहता है ठीक है आई मियू के करना फ्लक्स प्रोडूस हो गया यह आई मियू और फाय हमेशा गशे रहेंके फेज में रहेंगे और ईवन और ईटू क्या है इंडूस इम है इन प्राइमरी ए रहेंगा वी टूसे लैग करेगा बार लोड एंगल फाय धूटू ठीक है फिर तू कमपनेट आई टू क्या कर रहें आपन प्राइमरी से ज्यादा का करन्ट क्या कर रहें डिमांड कर रहें वो आई टूस डैस से इंडिकेट किया है वो पैसे 180 डिगरी आउट ऑफ है ठीक में यह में जो मदूस हो राथा उसके मैजने किया होजाएंगा गट जायेगा और ईवन और इवन में अगर पोटेंशिल लिपरेंज जाए तो करण अपनाः क्या होगा जञादा फ्लो का है ट्लो होगा यह तो Cp इसके कारिन यहां पर क्या किया संकिया और आई निकल दीक जो एंगल बीवन और आई वन के बीच में एंगल इसको कह गते हैं अपन प्राइंडरी लोड हैंग इसको कह गते हैं वी तो और आयतो की inquiry में सेकेंडरी लोड़ एंग की अधि है ओके प्रेंस डैट सेटम फ। लाइक चैनल को लाइक सब्सक्राइब को शेयर करना ना भूलिए ठीक है घर में रहे हैं सुवस्त रहे हैं थैंक्यों